नमस्कार मैं हूँ तोरल और आप देख रहें ततकाल नियूस लाइफ गुजरात में लैंडफॉल के बाद चक्रवाद भी परोज्वय की कारण कोई मौत नहीं हुई है NDRF ने इसकी जानकरी दी है NDRF के डीजी अतुल करवाल ने कहा है कि लैंडफॉल से पहले दो लोगों की मौति हुई थी लैंडफॉल के बाद कोई जानानी नहीं हुई है 24 जानवरों की मौति हुई है और 23 लोग घायल हुए है करीब 1000 गाओं में बिजली की आपूर्ती बादित हुई है 800 पेड़ गीरे है राजकोट के अलावा कई और बारी बारिश नहीं हो रही है डीजी ने कहा है कि चक्रवाद थोड़ा कमजोर पड़ा है बिपरवज़य के लैंडफॉल से पहले दुर्भाग्य से दो लोगों की मौत हुई है हजार गाओं में बिजली की आपूर्ती बादित हुई है हमारा फोकस जीवन को जल से जल सामान्य करने की और है उन्होंने कहा है कि तुफान जैसे कमजोर और गहरे दबाव से परिवर्तित हो रहा है तो इस से दक्षिन राजस्तान में बारिश होने की संभावना है राजस्तान सरकार के अनुरोद पर हमने एक टीम जालोर में पहुचा दी है इसके अलावा हमारी करनाटक में चार, महारश्ट में भी पास टीमें तैना थे तूफान भी परोज जय अब गुजरात के तर्ट से टकराया तब वहा करीब 135 कीमी की रफतार से हवाय चल रही थी और समंदर में काफी उच्छी लहरे उट रही थी अब वहा करीब 100 किलोमीटर प्रती घंटे की रफतार से हवा चल रही है तूफान के कारण गुजरात के भावनगर में दो लोगों की मौत की खबर है मरने वाले पीता पूत्र है जो अपने मविश्यों को बचाने के दोरान एक नाले में बह गए राजवे में करीब 23 लोगों के घायल होने की खबर है 24 मविश्यों का भी मौत हुई है कई जगह पर बड़ी संख्या में पेड उखडने की भी खबर है